हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का Gayurani vlogs में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे Mooli ka paratha बहुत ही सिंपल तरीके से, तो वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखें। सबसे पहले हम यहाँ पर ले लेंगे मूली। मूली को हम क्या करेंगे, दोनों साइड से इसके किनारों को काट करके हम हटा देंगे। इसके बाद हम लेंगे एक छीलन और इसकी सहायता से हम मूली को अच्छी तरीके से छील करके तैयार कर लेंगे। फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा सिंपल तरीका है, आप वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखें। तो बस मूली को अच्छी तरीके से हम यहाँ पर छील करके रख लेंगे। मेरी ज़्यादा बड़ी मूली है तो मैं इसे बीच से दो टुकड़ों में कर ले रही हूँ। दो टुकड़ों में करने के बाद हम इस तरीके से ग्रेटर लेंगे और अपनी मूली को हम यहाँ पर कद्दूकस करके रख लेंगे। सारे मूली को कद्दूकस हम यहाँ पर कर लेंगे। सारे मूली को कद्दूकस करने के बाद हम इसका पानी हम इसमें से निकालेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक। नमक डालने से कि आपकी जो मूली है वो ज़्यादा पानी छोड़ देगी, तो बाद में आपका आटा लगाने में बहुत ही आसानी होगा। तो बस हम यहाँ पर एक चम्मच नमक डालेंगे और अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे ताकि जितना भी आपका मूली में पानी हो वो छोड़ दे। तो बस इस तरीके से हम हाथों से मूली को दबा करके इसका सारा पानी को निचोड़ करके अच्छी तरीके से निकालेंगे। आप चाहो तो एक कपड़ा ले सकते हो, एक कपड़े में सारे मूली को डाल करके उसका पानी ऐसे निचोड़ सकते हो, या तो आप इस तरीके से जैसे मैं हाथों से कर रही हूँ इस तरीके से भी आप कर सकते हो। तो यहाँ पर हम अपने सारे मूली का पानी निकाल लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच कूटी हुई अदरक और मिर्च का पेस्ट, आधी छोटी चम्मच मंगरेला और एक चम्मच हम यहाँ पर अजवाइन डालेंगे। अजवाइन को हम अपने हाथों के बीच रगड़ कर डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच से कम हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच से कम लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर। साथ ही हम इसमें डालेंगे दो बड़े कलछुल आटा। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको भर कर नहीं आटे में मिला करके Mooli ka paratha banana बता रही हूँ, जिससे बहुत ही सिंपल तरीका है और ये बहुत ही जल्दी बन के तैयार होता है। तो बस आटे और मूली को अच्छे तरीके से हमें मिक्स करना है और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके हम एक सॉफ्ट आटा लगाकर तैयार करेंगे। ध्यान रखें कि आपको दोबारा मूली में नमक नहीं डालना है। दोबारा नमक डालने से आपका मूली बहुत ही ज़्यादा पानी छोड़ने लगेगा तो आपका आटा गीला हो जाएगा। तो बस हमने यहाँ पर आटा को लगाकर तैयार कर लिया है। तो आटा जैसे ही आपका लग जाएगा फटाफट से आपको मूली का यहाँ पर पराठा बनाना है। तो यहाँ पर हम लोइया काट लेंगे। तो नॉर्मल रोटी के लिए जितनी आप लोइया लेते हो उससे आपको बड़ी लोइया लेनी है। तो बस एक लोइया को हम लेंगे, इस पर सूखा आटा लगाएंगे, बेलन की सहायता से हम इसे छोटी सी रोटी बेलकर तैयार करेंगे। फिर इसके ऊपर हम लगाएंगे तेल।
तेल लगाने के बाद इसे हम आधा मोड़ देंगे, फिर इसके ऊपर भी हम अच्छे से तेल लगाएंगे, फिर इसे हम तिकोने शेप में दे देंगे और इससे हम बेलेंगे। हल्के हल्के हाथों से एक पराठा का शेप हम दे देंगे। पराठा बेलते वक्त आप ध्यान रखें कि आपका पराठा कहीं मोटा कहीं पतला ना बेला हो, आप इसे बिल्कुल इक्वली बेलेंगे। तो इस तरीके से हम अपने पराठे को बेल करके तैयार करेंगे तैयार करेंगे। और अब हम चलते हैं इसे सेकने के लिए। तो सबसे पहले हमने तवे को गर्म होने के लिए रख दिया था। जब हमारा तवा हल्का गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे अपने पराठे को। जब पराठा एक साइड से हल्का सिक जाएगा तब हम इसे दूसरे साइड पलट लेंगे। फिर इसके दोनों साइड हम हल्का हल्का तेल लगा करके अपने पराठे को हम सेक लेंगे। तो मीडियम फ्लेम पर अपने पराठे को आप सेकेंगे, हाई फ्लेम पर बिल्कुल ना सेकें, नहीं तो आपके पराठे जल जाएंगे। तो इस तरीके से दोनों साइड से अच्छे तरीके से हम सेक सेक करके अपने पराठे को सेक लेंगे। फ्रेंड्स, ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल तरीका है, आप इसे झटपट Mooli ka paratha बनाकर सेक सकते हो और खा सकते हो बिना किसी फटने का झंझट से। आप इस तरीके से बनाएं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। तो इसी तरीके से हम अपने पराठे को सेक करके निकाल लेंगे। साथ ही हम यहाँ पर दूसरा पराठा भी इसी तरीके से सेक लेंगे। तो फ्रेंड्स, आशा करती हूँ कि आप लोगों को छोटी सी रेसिपी पसंद आई होगी। अगर रेसिपी आप लोगों को पसंद आई होगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें, जिससे कि मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। मेरे चैनल पर इसी तरीके से आपको बहुत ही सिंपल तरीके से रेसिपीज़ को बनाना बताया जाएगा। तो हम यहाँ पर अपने पराठे को सेक करके निकाल लेंगे। अब हम चलते हैं इसे सर्व करने के लिए। इसे सर्व करने के लिए मैंने यहाँ पर बनाया है धनिया पत्ता की ग्रीन चटनी। आप चाहो तो इसे किसी भी चटनी के साथ खा सकते हो, बहुत ज़्यादा टेस्टी और स्वादिष्ट है। तो फटाफट से आप इस तरीके से आज ही आप बना कर देखें और कमेंट मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।